Brought to you by Agilus Diagnostics.
Agilus Diagnostics.
नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आज आपके सितारे आपके लिए क्या लेकर आए हैं, बताएंगे आपकी राशि के अनुसार। और आज के उपाय में होगा आपके लिए बहुत ही खास उपाय। तो शुरू करते हैं कार्यक्रम आज के पंचांग से। 28 जुलाई 2024 दिन रविवार, श्रावण मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, अष्टमी तिथि रहेगी शाम को सात बजकर सत्ताईस मिनट तक, फिर नौमी तिथि शुरू हो जाएगी। अश्विनी नक्षत्र रहेगा सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट तक, फिर भरणी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा मेष राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य कर्क राशि में विराजमान हैं। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा दोपहर बारह बजे से दोपहर बारह बजकर पचपन मिनट तक। राहु काल का समय होगा शाम को पाँच बजकर तैंतीस मिनट से शाम को सात बजकर चौदह मिनट तक। दिशा शूल है पश्चिम दिशा। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों के परिवार में सुख बढ़ेगा, यात्रा से लाभ होगा, मन की चिंता दूर होगी, बातचीत में अहंकार ना दिखाएं, सेहत आपकी ठीक रहेगी, व्यापार में लाभ का योग बन रहा है। जरूरी टिप, कम बोलें। शुभ रंग पीला। उपाय, भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। वृष राशि, धन लाभ का योग है, रुके हुए काम पूरे करने का दिन है। प्रॉपर्टी खरीदने का योग भी आपके लिए बन रहा है। आपका सम्मान और बढ़ेगा, दुश्मन शांत रहेंगे, व्यापार में स्थिति अनुकूल रहेगी। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग गेरुआ। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। मिथुन राशि, आपके खर्चे बढ़ेंगे, रोग परेशान कर सकते हैं, लोगों से उलझने से बचें, भावनाओं में बहकर कोई भी काम ना करें। धन से जुड़े मामले में धोखा मिल सकता है, सावधान रहें। जो लोग बिजनेस करते हैं बहुत अलर्ट रहिए, व्यापार में नुकसान हो सकता है। ज़रूरी टिप, नेगेटिविटी से बचें। शुभ रंग नारंगी। उपाय, किसी गरीब को गुड़ का दान करें।
कर्क राशि, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। मित्रों की मदद से काम बनेंगे। परिवार में सुख बढ़ेगा। कॉन्फिडेंस आपका अच्छा रहेगा। आप कोई बड़ा निर्णय ले सकते हैं। लंबी दूरी की यात्रा ना करें। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार में लाभ होगा। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। सिंह राशि, प्रॉपर्टी से संबंधित लाभ का योग है। परिवार के साथ वक्त बीतेगा। धैर्य रखने का समय है। आवेश में आकर कोई बात कहने से बचें। प्रेम संबंधों में गहराई और बढ़ेगी। व्यापार में स्थिति बेहतर होगी। जरूरी टिप, कम बोलें। शुभ रंग लाल। उपाय, भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। कन्या राशि, मन आपका उत्साहित रहेगा। धन कमाने के लिए योजना बनानी होगी। शत्रु शांत रहेंगे। अपने व्यवहार में विनम्रता रखना होगा। परिवार वालों की सलाह से काम करना होगा। कारोबार से जुड़ी कोई यात्रा ना करें। जरूरी टिप, झगड़े से बचें। शुभ रंग हरा। उपाय, किसी गरीब को फल दान करें। अब वक्त है आपके सवाल का। हमें सवाल मिला है श्वेता शर्मा का। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 19 अप्रैल 1997। जन्म का समय सुबह दस बजकर पचपन मिनट। जन्म स्थान जोधपुर राजस्थान का है। इनके परिवार वालों ने ये सवाल पूछा है कि इनकी मैरिज कब होगी। देखिए, जो आपने श्वेता की बर्थ डिटेल भेजी है उस आधार पर कुंडली तैयार है। इनकी मिथुन लग्न की कुंडली है और सिंह राशि है। पूर्व फागुनी नक्षत्र के चतुर्थ चरण का जन्म है। इस समय राहु की महादशा चल रही है जो मई 2023 से शुरू हुई है और मई 2041 तक रहेगी। और राहु की महादशा में राहु की अंतर्दशा मई 2023 से जनवरी 2026 तक रहेगी। इनकी कुंडली के अनुसार मैरिज का समय शुरू होगा जनवरी 2026 से लेकर के जून 2027 के बीच में इनकी शादी हो जाएगी। उपाय क्या करना है, उपाय नोट करिए। पहला उपाय, बृहस्पतिवार के दिन व्रत रखें। पीली रंग की चीज़ों का सेवन करें, पीले रंग का भोजन, हल्दी मिला लीजिए आटे में तो आटे का कलर पीला हो जाएगा, पीली आपकी रोटी बन जाएंगी, पीली आपकी पूरियां बन जाएंगी। तो पीले रंग का भोजन करें और भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा करें।
दोपहर के समय कम से कम एक गरीब को पीले रंग की मिठाई का भोग भगवान विष्णु को लगा करके दान कर दीजिए। पहला उपाय तो ये करना है। दूसरा उपाय, नियमित रूप से भगवान गणेश की पूजा करें। बुधवार के दिन गणेश मंदिर जाकर गणेश जी को दूब की माला चढ़ाएं, घी का दीपक जलाकर आरती करें। ये उपाय करिए, जो विघ्न बाधाएं आ रही हैं शादी में वो दूर होंगी और अच्छा विवाह आपका हो जाएगा। तो यदि आपके मन में भी सवाल हो तो अपनी बर्थ डिटेल और सवाल कमेंट बॉक्स में लिखें, हम वहां से उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। तुला राशि, परिवार से जुड़े मसले हल होंगे। किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से मुलाकात होगी। प्रियजनों के साथ कुछ अनबन हो सकती है। किसी काम में ज़्यादा उतावलापन ना दिखाएं। किसी को पैसा उधार ना दें। व्यापार में ध्यान देने का समय है। ज़रूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग सफ़ेद। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। वृश्चिक राशि, नई योजना तैयार करने का समय है। उन्नति के रास्ते बनेंगे। अपने ज्ञान और हुनर को बढ़ाने का टाइम है। जल्दबाजी में कोई निवेश ना करें। रिश्तेदारों के सहयोग से बिजनेस ना करें। जो लोग व्यापार करते हैं, व्यापार में और ध्यान देने की ज़रूरत है। ज़रूरी टिप, उतावलेपन से बचें। शुभ रंग लाल। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। धनु राशि, किसी से लड़ाई झगड़ा हो सकता है। आज सावधान रहने का दिन है। पैसा उधार लेकर कोई काम ना करें। यात्रा से बचना होगा। दाम्पत्य जीवन में मतभेद ना बढ़ने दें। अपने खर्चों को कंट्रोल में रखें। जो लोग व्यापार करते हैं, व्यापार में परेशानी आ सकती है, बहुत सावधान रहें। ज़रूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग पीला। उपाय, किसी गरीब को चावल का दान करें। मकर राशि, मन में बेचैनी रहेगी। परिवार वालों से सहयोग मिलेगा। जो काम आप कर रहे हैं उसे पूरा करें। लोग क्या सोच रहे हैं उस पर ध्यान ना दें। कोई मित्र धोखा दे सकता है, सावधान रहें। व्यापार में लाभ की स्थिति बनेगी। जरूरी टिप, धैर्य रखें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। कुंभ राशि, कहीं दूर से अच्छी खबर मिलेगी।
आज कोई बड़ा सौदा करने से बचें। अपनी बात पर अड़े ना रहें। लोगों के सुझाव मानने से लाभ होगा। अपने खर्चों को कंट्रोल में रखना होगा। व्यापार में नुकसान का योग बना हुआ है, इसलिए व्यापार से जुड़े काम सावधानी से करें। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग बादामी। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। मीन राशि, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। अपने समय का पूरा उपयोग करें। जीवन में सुख सुविधाएं बढ़ेंगी। आपके खर्चों में भी बढ़ोतरी होगी। शत्रुओं को लेकर लापरवाह ना हो। व्यापार में लाभ का योग बन रहा है। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग केसरिया। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। जिन लोगों का आज जन्मदिन है उन्हें जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। आपका आने वाला समय शुभ हो। नमस्कार।